आज हम आपके लिए लेकर आए हैं thirty first special eggless gingerbread cookies की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ट्रेडिशनली इसे आइसिंग के साथ बनाया जाता है, लेकिन आज हम इसे थोड़े से अलग तरीके से बनाएंगे। ये वीडियो पूरा देखें और जानें कि घर पर ही बिना आइसिंग के एगलेस जिंजरब्रेड कुकीज़ कैसे बनाते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। Welcome to cook with Bhumika. सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल में दो कप मैदे को छान कर लेंगे। क्योंकि हम एगलेस बेकिंग कर रहे हैं इसलिए इसे छान कर इस्तेमाल करने से कुकीज़ अच्छे से फूलती है और आटा लगाते समय इसमें गांठें भी नहीं पड़ती हैं। इसमें आधी टीस्पून दालचीनी का पाउडर डालेंगे। इसमें एक टीस्पून सौंठ का पाउडर डालेंगे, क्योंकि इसे सर्दियों में खाया जाता है और सौंठ का पाउडर तासीर में गर्म होता है और सर्दियों में खाए जाने वाली हर रेसिपीज में ये मसाले इसी वजह से डाले जाते हैं। और एक चौथाई टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे। मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड, स्किप या एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और आधी टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे फ्लेवर्स अच्छे से ब्लेंड हो जाए। अब हम इसमें एक कप ब्राउन शुगर डालेंगे। अगर आपको और रिच और डार्क कलर चाहिए तो इसके बदले इतनी ही मात्रा में डार्क ब्राउन शुगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और परफेक्ट कुकीज़ बनाने के लिए रेशियो हमेशा दो भाग मैदा और एक भाग शक्कर का ही रखें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि शक्कर बाकी की सामग्री के साथ इवनली ब्लेंड हो जाए। अब हम इसमें आधा कप रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ बटर और एक टीस्पून वेनिला एक्सट्रैक्ट डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें धीरे धीरे करके दूध डालते जाएंगे और इसका न ज़्यादा सख्त और न ज़्यादा नर्म ऐसा आटा लगाएंगे। जिंजर ब्रेड कुकीज़ के लिए आटा तैयार है। अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज में सेट करने के लिए रखेंगे ताकि हम इसे आसानी से बेल पाए। फ्रिज में पंद्रह मिनट रखने के बाद आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम एक पार्चमेंट पेपर लेंगे और उसके ऊपर आटा रखेंगे और उसके ऊपर दूसरा पार्चमेंट पेपर रखेंगे। अब हम इसे बेलन की सहायता से बेल लेंगे और इसकी थिकनेस आप अपने पसंद के अनुसार रख सकते हैं और पार्चमेंट पेपर का इस्तेमाल करने से आटा चिपकता नहीं है।
अब हम ऊपर का पार्चमेंट पेपर हटा देंगे। अब हम एक प्लेट लेंगे और इसके ऊपर रखकर इसे अच्छे से प्रेस करते जाएंगे और इसे राउंड शेप देंगे और इसकी साइड से एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। अब हम प्लेट को हल्के हाथों से उठाएंगे क्योंकि आटा बहुत ही सॉफ्ट है। इस तरह का एक स्टैंड लेकर इसके सेंटर में रखेंगे और इसे प्रेस करते जाएंगे और इसे कुकीज रिंग का शेप देंगे। अब हम स्टैंड को हल्के हाथों से उठाकर सेंटर से एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। इसे संभाल कर बेकिंग टिन में रखेंगे क्योंकि आटा बहुत ही सॉफ्ट है तो ये टूट सकता है। क्योंकि हम इसे ट्रेडिशनल तरीके से आइसिंग से गार्निश नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसे अच्छा लुक देने के लिए इसके ऊपर जेम्स लगाएंगे। आप इसके बदले चोको चिप्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम माइक्रोवेव को कन्वेक्शन मोड में एक सौ अस्सी डिग्री पर प्रीहीट करेंगे। ये प्रीहीट हो गया है। अब हम इसे खोलकर इसमें लोअर रैक रखेंगे और इसके ऊपर बेकिंग टिन रख देंगे और इसे एक सौ अस्सी डिग्री पर दस मिनट के लिए बेक करेंगे। जब तक ये बेक हो रहा है तब तक बाकी के आटे को पार्चमेंट पेपर और बेलन की सहायता से बेल लेंगे। अब हम इसे कुकी कटर की सहायता से कट कर लेंगे। इसके स्पेशल क्रिसमस ट्री और स्नोमैन वगैरह के शेप के कुकी कटर भी मार्केट में मिलते हैं, आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कुकीज़ के ऊपर जेम्स लगाएंगे और बाकी की कुकीज़ भी इसी तरह से बना लेंगे। अब हल्के हाथों से साइड से एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। इस आटे को एयरटाइट कंटेनर में फ्रिज में एक दिन के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं। ये कच्चा लग रहा था इसलिए दस मिनट के लिए और बेक करेंगे, तो आप इसे एक सौ अस्सी डिग्री पर बीस मिनट के लिए बेक करें। ये बेक हो गया है और ये बहुत ही गर्म है तो इसे सावधानी से बाहर निकालेंगे। अब हम इसे एक अलग प्लेट में ठंडा होने के लिए रखेंगे। अब हम चम्मच की सहायता से कुकीज़ को बेकिंग टिन में रखेंगे और दो कुकीज़ के बीच में जगह रखेंगे क्योंकि ये फूलेगी। हमने यहाँ पर नॉन स्टिक बेकिंग टिन का इस्तेमाल किया है इसलिए इसे ग्रीस नहीं किया है। अगर आप कोई और बेकिंग टिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे ग्रीस ज़रूर करें। इसे कन्वेक्शन मोड में एक सौ अस्सी डिग्री पर प्रीहीट करेंगे। प्रीहीट होने के बाद इसमें लोअर रैक और उसके ऊपर बेकिंग टिन रखेंगे और इसे दस मिनट के लिए एक सौ अस्सी डिग्री पर बेक करेंगे। ये बेक हो गए हैं और ये बहुत ही गर्म है तो इसे बहुत ही सावधानी से बाहर निकालेंगे। इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। प्लेटिंग के लिए कुकीज़ को रिंग में दो जेम्स के बीच में रखेंगे और रिंग के सेंटर में कोको पाउडर को छानकर चाकू की सहायता से हैप्पी न्यू ईयर लिखेंगे।
Bye bye twenty twenty. और साल की आखिरी रेसिपी बढ़िया सी एगलेस जिंजर ब्रेड कुकीज़ तैयार है, वो भी बहुत ही आसानी से और थोड़े से अलग तरीके से बनाई है और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। तो इस थर्टी फर्स्ट को अपनी फैमिली को एगलेस जिंजर ब्रेड कुकीज़ इस रेसिपी से ट्राई करके ज़रूर खिलाएं और थर्टी फर्स्ट बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट करें और अपना feedback comment's section में ज़रूर बताएं। Stay tuned for more recipes. आप सभी को आने वाले नए साल की बहुत सारी शुभकामनाएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ में ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। इससे हमारे चैनल की हर सिंगल अपडेट आप तक रेगुलर पहुंचेगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। Thank you for watching my video.